पिछले दिनों सिर्फ दो दिन के अंतर से, बल्कि कहना चाहिए कि 24 घंटे के अंतर से भारतीय सिनेमा के दो बड़े कलाकार विदा हुए, एक इरफान और एक Rishi Kapoor. दोनों ही कलाकारों की अपनी अपनी प्रतिष्ठा रही। एक कलाकार लगभग तिरपन चौवन साल की उम्र के इरफान, दूसरे लगभग सड़सठ साल की उम्र के Rishi Kapoor. Rishi Kapoor जिनकी खासियत यह थी कि वो सड़सठ साल की उम्र को ज़रूर प्राप्त किए हुए थे, लेकिन सिनेमा में उनका अनुभव कहा जाए तो चौंसठ साल का था, क्योंकि बहुत छोटी उम्र में, ढाई तीन साल की उम्र में उनको कैमरा फेस करना पड़ा था अपने पिता के साथ। तो एक तो वो अनुभव और दूसरा इधर इरफान, जिन्होंने लगातार नव यथार्थवादी सिनेमा जो लगभग उन्नीस सौ सत्तर अस्सी से जो एक धारा हमारे सिनेमा की शुरू हुई, जिसमें सत्यजीत राय, श्याम बेनेगल, गोविंद निहलानी, प्रकाश झा, सईद अख्तर मिर्ज़ा, सुधीर मिश्रा जैसे लोग आए, मीरा नायर, दीपा मेहता और भी अनेक लोग। इरफान ऐसे सिनेमा को बिलोंग करते थे और उनकी सबसे बड़ी खासियत ये थी कि बहुत सादी पर्सनालिटी, एक कोई भी नायक मटेरियल उनमें नहीं था, हीरोशिप जैसा कुछ नहीं था, एक सादा चेहरा था, उभरी हुई आंखें थीं और बहुत बात करने में बहुत सादे। कोई डायलॉग डिलीवरी को लेकर ऐसा नहीं था कि किसी बहुत प्रसिद्ध, जैसे हमारे सिनेमा में डायलॉग बोलने वाले कलाकार उस तरह से प्रचलित होते हों कि वो डायलॉग याद रहता है, डायलॉग के कारण याद रहते हैं, ऐसा भी कुछ नहीं था। लगभग वो जो बोलते थे वही संवाद हो जाया करता था, ऐसा लगता है। कोई अलग से स्क्रिप्ट भी शायद उनके लिए नहीं गढ़ी जाती होगी। लेकिन एक के बाद एक सलाम बॉम्बे से एक शुरुआत करते करते the warrior, मकबूल, कितनी फिल्में एक के बाद एक दे, देखते देखते उन्होंने अपना इतना बड़ा स्थान बनाया। और जब दो तीन साल पहले राष्ट्र पान सिंह तोमर को अनेक कैटेगरी में राष्ट्रीय पुरस्कार मिले, तब हमारे प्रेक्षकों का ध्यान इरफान की तरफ बहुत तेज़ी से गया और उनको लगा कि वास्तव में हिंदी सिनेमा में एक विलक्षण कलाकार आया है जो अपने किरदारों के लिए लगभग वो अभिव्यक्ति के नाम पर जीवन मरण का प्रश्न बना लेता है। इरफान ने कभी भी सिनेमा में अपनी भूमिका को लेकर कोई समझौता नहीं किया। उनके बारे में हमेशा कहा जाता रहा है कि वो रिफ्यूज ज़्यादा करते थे। जब वो एनएसडी में पढ़ते थे उस समय भी ये होता था कि अगर उनको नाटक में कोई किरदार पसंद नहीं आएगा तो चाहे कितना भी अच्छा उनका परिचित क्यों ना हो, उनके गुरु ही क्यों ना हो, वो बहुत विनम्रता से उसको अस्वीकार करते थे और ये मान के चलते थे कि ये भूमिका उनके लिए नहीं है। ऐसे इरफान ने लगातार अपनी बहुत धीमी यात्रा शुरू की। वे लगातार जिस जिस लगभग बीस बाईस वर्षों के कैरियर में आपने देखा होगा कि कितने ही बड़े सितारे कॉमर्शियल सिनेमा के आए और गए, लेकिन इरफान एक पैरेलल रास्ता था उनका। वो ना तो दूसरे जो इस समय जो टॉप मोस्ट सितारे हैं अपने अपने नाम की तरह जो करोड़ों के जो क्लब खोलकर फिल्में बनाते और दिखाते हैं, उन सबसे वो अलग थे। लेकिन उन सब सितारों के बीच उनका मान सम्मान बहुत था और लोग चाहते थे कि उनके साथ लोग वो फिल्में करें। स्वयं शाहरुख खान ने एक बड़ा बजट उपलब्ध कराकर प्रियदर्शन के साथ एक बिल्लू बार्बर करके एक फिल्म बनाई थी।
उसकी वो चूँकि एक कॉमर्शियल सी फ़िल्म थी, उस, उसकी उतनी ज़्यादा चर्चा इरफान के मुतालिक हुई नहीं, लेकिन उसमें यही था कि एक बचपन के पढ़े हुए दोस्त से एक बहुत बड़ा सितारा बन गया और एक नाई रह गया अपने परिवार पुश्तैनी परंपरा के अनुसार और जो आर्थिक स्थिति रही। अब वो अपने बच्चों को बताता है कि शाहरुख खान उसका बचपन का दोस्त रहा है तो उस पर बच्चे ही विश्वास नहीं करते। लेकिन कैसे वो फ़िल्म हाइट पकड़ती है और जब अंत में शाहरुख खान उसके उसके गांव में, उसके ज़िले में, उसकी जगह पे आता है तो मिलने जाता है तो उससे मुलाकात नहीं हो पाती। जब वो लौट के आता है बहुत उदास भाव से तो उसके फिर परिवार में पत्नी और बच्चे मजाक उड़ाते हैं। उस अंतिम दृश्य में जब शाहरुख खान उस घर में आता है तब Irrfan Khan का चेहरा आप देखिए, एक सच्चा किरदार, एक भोला किरदार, जिसको जो लगभग नाउम्मीद होकर लौटता है और किस तरह एक नायक, महानायक मित्र के आने पर उसकी खुशी और उसके आंखों में जिस तरह से आंसू छलक आते हैं, परिवार जिस तरह से खुश हो जाता है। परिवार के लिए तो यही खुशी है कि बॉलीवुड का बड़ा सितारा हमारे पास आया। लेकिन ऐसी फिल्मों को गढ़ना, ऐसी फिल्मों में किरदार करना लगातार बहुत इरफान ने बड़ी ऊंचाइयाँ ली। The lunch box उनकी एक बहुत सुंदर फिल्म है जिसमें वो नायिका से मिल ही नहीं रहे, केवल टिफ़िन से प्रेम हो रहा है। एक अच्छा भोजन जो एक स्त्री अपने पति के लिए तैयार करी, लेकिन वो बार बार वो डिब्बा बदल जाता है और वो जिसके पास जाता है वो अकेला है, एकाकी व्यक्ति है। कैसे उस खाने का धन्यवाद चिट्ठी के माध्यम से टिफ़िन में रख के जाता है और लौट के आता है। एक सुंदर सी फिल्म लंच बॉक्स। बाद में उनकी और भी फिल्म मदारी और ये ख़ासतौर से हिंदी और अंग्रेज़ी मीडियम जो फिल्में आई लगातार, ये पूरी श्रृंखला, एक फिल्म तो जो अंतिम उनकी फिल्म थी इसके साथ तो ये हादसा ही हुआ कि वो प्रदर्शित हुई, उसके अगले दिन ही हमारे यहाँ लॉकडाउन हो गया। सबसे बड़ा आर्थिक नुकसान नुकसान उस फिल्म को हुआ। लेकिन ये सब सारी चीज़ों को सहते हुए एक बहादुर व्यक्ति की तरह उनकी इस दुनिया से विदाई हुई और ये बहुत बड़ा प्रमाण है इस बात का कि शायद ही कोई अखबार हो, शायद ही कोई आ, किसी भी भाषा का अखबार हो, हिंदी, अंग्रेज़ी या अन्य भाषा का, जिसने उनके ऊपर बड़े बड़े विश्लेषणात्मक आर्टिकल ना लिखे हों, बल्कि बाद में रविवार की संडे मैगज़ीन में भी कुछ स्पेशल नोट उनके लिए, उनकी कला के लिए, उनकी प्रतिभा के लिए लोगों ने पढ़े और सराहा। ऐसे कलाकार हमारे बीच से कभी जाते नहीं हैं। वो अपनी श्रेष्ठ अभिव्यक्ति के कारण, अपनी यादगार फिल्मों के कारण हमारे बीच में हमेशा बने रहते हैं। दूसरे कलाकार में Rishi Kapoor की बात करूं तो एक बहुत बहुत सुपर सा चेहरा, बहुत कुलीन चेहरा, बहुत सॉफ्ट सा चेहरा, बहुत प्यारा सा चेहरा, क्योंकि उनको बचपन से देखते आए। मेरा नाम जोकर से बॉबी, बॉबी से फिर बाद की फिल्में, बॉबी हिंदी सिनेमा में वह स्थान रखती है जिस समय दीवार, शोले जैसी फ़िल्में रिलीज़ हो रही थी और हमारे हिंदी सिनेमा में एक एंग्री यंग मैन के रूप में एक महानायक की स्थापना होने जा रही थी। ऐसे में कोई एक बहुत प्रेम से भरी हुई फ़िल्म, दुस्साहस से भरी हुई फ़िल्म, जिसमें यह है कि अगर माता पिता शादी के लिए राज़ी ना हो प्रेमी प्रेमिका के तो वो भाग सकते हैं। एक बड़ा दुस्साहस उस विषय को लेकर उन्होंने बॉबी बनाई और वो फ़िल्म ने सफलता के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। ये दरअसल राज कपूर साहब की बॉबी और उसके पहले की मेरा नाम जोकर, दोनों में उनकी लगभग धारणा के बदलने का परिणाम थी ये फ़िल्म बॉबी। मेरा नाम जोकर को वो अपनी सबसे प्यारी फ़िल्म कहते थे, बोले कहते थे कि वो बहुत मेरी सबसे प्रिय फ़िल्म है। उनसे किसी ने इंटरव्यू में पूछा था कि आपने इतनी फ़िल्में बनाई हैं, एक से बढ़कर एक, आवारा श्री चार सौ बीस जैसी फ़िल्में, जिस देश में गंगा बहती है, संगम जैसी फ़िल्में, आपके दिल के करीब सबसे कौन सी फ़िल्म है? तो उन्होंने मेरा नाम जोकर का नाम लिया था और उसके साथ उन्होंने जस्टिफिकेशन क्या दिया था, क्योंकि वो फ़िल्म फ्लॉप हुई थी। वो कहते हैं कि एक पिता को अपना हर बच्चा प्यारा होता है, लेकिन वो पिता उस बच्चे के प्रति ज़्यादा संवेदनशील होता है जो ज़िंदगी की दौड़ में पिछड़ जाता है किसी न किसी कारण से। तो बोले बहुत अच्छी फ़िल्म बनाने के बाद भी वो फ़िल्म वो उस तरह से मुकाम हासिल नहीं कर पाई। हमारे हिंदी सिनेमा में इस तरह का हादसा तीसरी कसम के साथ भी हुआ, प्यासा और कागज़ की फूल के साथ भी हुआ। तो ये सब तो है कि एक अलग धार, धारा की फ़िल्म थी मेरा नाम जोकर, लेकिन बॉबी बना के फिर उन्होंने ये देखा कि नई जनरेशन पर मुझे एकाग्र होना चाहिए। लगातार फिर Rishi Kapoor ने अपना एक मुकाम चुना। बाद में उनके पिता उनके चाचा को लेकर, उनके भाई को लेकर फ़िल्में बनाते रहे, लेकिन वो एक अपनी धारा पर अलग निकल गए और एक रोमांटिक हीरो के रूप में उन्होंने बहुत अपनी पहचान बनाई। उनकी फ़िल्में चाहे कर्ज हो, चाहे हम किसी से कम नहीं हो, चाहे बोल राधा बोल हो, सागर हो, पता नहीं कितनी फ़िल्में, सरगम एक साहित्यिक फ़िल्म जो राजेंद्र सिंह बेदी के उपन्यास पर बनी थी, एक चादर मैली थी, उसकी लोगों ने बहुत कम चर्चा की। उन्होंने हर तरह से अपने आप को प्रमाणित किया। वो ये जानते थे कि सारा समय वे केवल राज कपूर के बेटे होके इस हिंदी फ़िल्म से इंडस्ट्री पर अपना सर्वाइव नहीं कर पाएँगे। तो उन्होंने अपनी प्रतिभाओं को, क्षमताओं को उपयोग किया। कभी कभी जैसी फ़िल्में, अमर अकबर एंथनी जैसी फ़िल्में, अजूबा, बड़े बड़े कलाकारों के साथ वो सहनायक के रूप में आते रहे, बिना किसी ईगो के, बिना किसी परहेज के, बिना किसी अहंकार के, सबके साथ समरस रहे। और उनके बारे में कहा जाता था कि एक रोमांटिक नायक है। ख़ासतौर से रंगीन स्वेटर पहनकर नायिका के साथ हिल स्टेशनों में और अच्छे प्राकृतिक सुरम्य वादियों में नाचना उनका एक बड़ा, बड़ी पहचान बन गई थी। चांदनी जैसी फ़िल्में नगीना जैसी फ़िल्में, पता नहीं कितनी फ़िल्में उन्होंने की। इधर जो एक उत्तरार्ध में उन्होंने कुछ वर्षों बाद जो दोबारा एक चरित्र अभिनेता के रूप में अपनी दोबारा आमद दर्ज कराई थी, क्योंकि आ, उनकी एक नायक के रूप में लगभग आखिरी फ़िल्म दीवाना थी, जिसमें शाहरुख खान की एंट्री लगभग इंटरवल के आसपास होती है। लेकिन वो फ़िल्म को हम Rishi Kapoor का प्रस्थान बिंदु माने। उस फ़िल्म के बाद शाहरुख खान तो स्थापित हो गए, लेकिन Rishi Kapoor फिर पीछे हटते चले गए। लेकिन वो हारे नहीं थे। उन्होंने जब अपनी दोबारा एक आमद दर्ज कराई तो वो सीधे सीधे ऋतिक रोशन की फ़िल्म थी अग्निपथ, जिसमें वो एक नेगेटिव रोल कर रहे थे, बहुत खलनायक का बुरे आदमी का रोल कर रहे थे। उस फ़िल्म में उन्होंने अपने आप को साबित किया कि वो वास्तव में कलाकार है। वहाँ से फिर एक औरंगज़ेब फ़िल्म मुझे याद आती है, एक डी डी कंपनी ऐसी कोई एक फ़िल्म आई थी, वो याद है मुझे। ये लगातार उनकी ग्रे शेड वाली भूमिकाओं वाली फ़िल्में हैं। बाद में निश्चित रूप से मुल्क को लेकर तो उनका बहुत चर्चा रहा और जो साल डेढ़ साल पहले 102 not out Amitabh Bachchan के साथ लगभग 27 साल बाद उन्होंने काम किया। तो इन सब फ़िल्मों के माध्यम से हमारे बीच वो हमेशा बने रहे। उनकी एक और जो खूबी थी वो थी ट्विटर पर बहुत ज़िंदा दिल उपस्थिति दर्शाना। वे बहुत बेलाग बातें लिखा करते थे देश काल को लेकर, समाज को लेकर, और सबके मूल में निष्पक्षता थी, भेदभाव नहीं था, एक सच्चे नागरिक से भरे हुए देश की अपेक्षा थी। वे राष्ट्र के साथ थे, देश के साथ थे, बहुत अच्छी बातें करते थे, लेकिन कई बार वो बहुत भावुक हो जाते थे। कोरोना काल में उन्होंने लगातार बहुत अच्छी अपीलों के द्वारा नागरिकों से ये कहा कि वो देश की बात माने, देश के मुखिया की बात माने, राष्ट्र के मुखिया की बात माने, घर में रहें। ये सब बातें करते करते अचानक उनका इस तरह से जाना हुआ। आ, मैं आ, उनको याद करने के लिए ख़ासतौर से जो ट्विटर में मुझे तो उनके अनुभव रहे, उनकी बातचीत को पढ़ने लिखने का, तो मैं ट्विटर के उनके अकाउंट में गया और उनके कुछ पिछले ट्वीट को पढ़ रहा था, तो मैंने ये माना कि बहुत भावुक, बहुत साफ दिल और सच्चे इंसान के रूप में Rishi Kapoor हमेशा याद रहेंगे। वो इसलिए भी याद रहेंगे कि उन्होंने अपनी जगह खुद बनाई। एक बार पिता ने उनको प्रोजेक्ट ज़रूर किया, जिस तरह से उनको प्रेम रोग में उन्होंने राज कपूर ने एक भूमिका दे के प्रस्तुत किया था, वो चाहते थे कि एक्टर के रूप में वो अपने पूरी क्षमताओं का श्रेष्ठ व्यक्त करके दिखाएँ। उसके लिए उन्होंने पूरा कोशिश किया और वो जो चॉकलेटी इमेज थी उससे अलग हटके गंभीर भूमिका का निर्वाह किया। तो देखा जाए तो चॉकलेटी चेहरे के बाद भी वो एक बहुआयामी इंसान थे, एक सच्चे अभिनेता जो किसी भी किरदार को जीने में संकोच ना करे, शर्माए नहीं और अपना आत्मविश्वास को बना के रखे। ये कलाकार दोनों ही ऐसे हैं जो हमारे बीच से चले गए हैं, लेकिन इस कोरोना काल की जब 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 हम लोग याद करेंगे, इनका प्रस्थान, इनकी विदाई, इनका चला जाना हमको विचलित करेगा, थोड़ा बहुत हमको उदास करेगा, लेकिन हम ये कामना करेंगे कि आने वाले समय में इनके सिनेमा से, इनकी फ़िल्मों से पीढ़ियाँ प्रेरणा लेंगी, सिनेमा प्रेरणा लेगा और एक अच्छी धारा। अब आने वाले समय में किस तरह का सांस्कृतिक संकट होता है, अभिव्यक्तियों की सार्वजनिक जो उपस्थिति है, सार्वजनिक सहभाग है, सिनेमा घर में फ़िल्मों का चलना है, लोगों का बैठना है, इन सब का क्या स्वरूप होगा ये आगे ही पता चलेगा। लेकिन हम ये विश्वास करते हैं कि हमारे बीच में इन सब की जो जगह है इरफान साहब की और Rishi Kapoor की, वो हमेशा बनी रहेगी। धन्यवाद।